अस्सलाम वालेकुम। जी, सबसे पहले हम जाली काटने से पहले हम इसका साइज़ निकालेंगे। जो आपकी तेईस अट्ठाईस का साइज़ हो वो आपने वही साइज़ हाइट का लिखना है। और विड्थ का देखें, हमारे हमने जो लगाया था वो तेईस ए था, उसमें हमने तीन इंच चार सूत्र का इजाफ़ा किया है। अगर आपका सादा तेईस नंबर लगाओ, जो एम तेईस होता है वो पौने दो इंच का होता है, उसमें आप तीन इंच दो सूत्र का इजाफ़ा करेंगे। अब हम इसकी डिग्री निकाल रहे हैं। हमने उनतीस नंबर के दो पीस इकट्ठे रखे हुए हैं। हम वैसे भी दो लेंथ इकट्ठी काटते हैं ताकि कटिंग जल्दी हो जाए। ये देखें, ये पैंतालीस की डिग्री हमने निकाली है। जो जाली वाली साइड होती है, जहाँ रबड़ आती है, वो अंदर की तरफ करें और बाहर से उसकी डिग्री निकाल लें। डिग्री निकालते हुए इसी चीज़ का आपने क्या रखना है कि डिग्री आपकी सीधी निकले। अगर उल्टी निकाल देंगे तो फिर वो आपकी जुड़ाई नहीं होगी, मसला आएगा। अब हम इसकी दूसरी साइड काट रहे हैं निशान लगाने के बाद। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। ये देखिए, हम दोनों साइड से हमने डिग्री निकाल दी है। ये देखिए, हमने दो पीस इकट्ठे काटे हैं। हम टेप लगा लेते हैं और इकट्ठा काट देते हैं ताकि टाइम बचे। अब हम इसका नंबर लगा देंगे। ये हमारी हाइट थी एक नंबर की। अब हम इसकी विड्थें काटेंगे। इसकी विड्थों की बारी है। उसी तरह आप घुमाकर उसका निशान लगा लें और उसकी कटिंग कर दें। बस कटिंग में इतने ही होते हैं, चार पीस, दो विड्थों के और दो हाइटों के। अब हम इसकी जुड़ाई करेंगे। जुड़ाई करने से पहले हम इसकी तैयारी करेंगे। ये इसकी एल कोनी है। ये देखें, ये पीछे कंपनी से अब निशान लगे आते हैं, पहले हम खुद लगाते थे। ये जो निशान है तकरीबन बाईस मिली पर लगा हुआ है। ये देखें, बाईस मिली पर है। जो हम तैयार करेंगे फ्रेम, वो हम करेंगे पच्चीस मिली पर। तीन मिली का हम फ़र्क डालते हैं। ये हम पच्चीस मिली पर निशान लगाएंगे और डेढ़ के वर में से तीन सोलह के वर में से सुराख कर देंगे। ये देखें, और सुराख कोशिश करें सेंटर में मारें इनके। हमने एंगल और aluminium में तीन मिली का फ़र्क डाला है। इसी तरह फ्रेम में भी तीन मिली का फ़र्क आता है, ज़हन में रखें। अगर बराबर का कर देंगे तो वो आपका नहीं चलेगा। ये देखा, इसकी एल्कोनियम में भी आपने सेंटर में सुराख मारने हैं, कोशिश करने के टेढ़े ना लगें।
और सुराख मारते हुए ज़रा एहतियात करनी है कि वर्मा आपके हाथ पर ना लगे। इसके भी आपने सेंटर में कोशिश करनी है कि सुराख आपके सेंटर में हो। अब हम इसको आधी इंच आठ नंबर के स्क्रू लगाएंगे। इसी तरह आपने एक जाली में चार एंगल आते हैं, हम सिर्फ हाइटों का एंगल लगाएंगे। ये देखें, ज़्यादा टाइट नहीं करने, थोड़ी लूज़ ही रखने हैं ताकि जब आप विड्थें लगाएं तो उसमें सही आएँ। ये देखिए आपको गैप नज़र आ रहा होगा तीन मिली का। इसी तरह हमने दोनों साइड पर एंगल लगा लिए हैं। अब इसको हम जोड़ देंगे। वही आधी इंच आठ नंबर के हम लगा रहे हैं। और जब जुड़ाई करनी है तो कोशिश करनी है कि ये जो जाली वाली साइड होती है सारी एक ही जैसी हो, ऐसा ना हो एक साइड आप ऊपर कर दें एक साइड नीचे कर दें, नहीं तो फिर आपको खोल कर ठीक करनी पड़ेगी। तो जोड़ने से पहले ही चीज़ का ख्याल करना है कि आपकी ये जो जाली वाली कॉलर है एक ही साइड पर हो। इसी तरह आपने चारों जोड़ लगा लेना है इसके। ये देखें, इससे पहले जाली कैसे press करते हैं वो मैं बता चुका हूँ, उसका मैं एंड स्क्रीन में लिंक दे दूँगा। अब हम इसके wheel लगा रहे हैं। ये हमने दस मिली का वर्मा बांधा है जिसको तीन सूत्र का बोलते हैं। ये देखिए, हमने पहले एक सुराख मारा, ये हमने दूसरा सुराख उसके साथ रख के मारा, अब हम तीसरा मारेंगे उसके साथ रख के। बहुत ही आसान तरीका है wheel लगाने का। अब हम इसको तोड़ देंगे, जो बीच में कलर होती है थोड़ी सफाई कर देंगे इसी वर्मे से। ये देखें, थोड़ा हमने आगे पीछे किया, इसकी सफाई हो गई। हम wheel रख के चेक करेंगे अब। ये देखें, इसका wheel है jali वाला, ये देखें बिल्कुल ठीक आया, आराम से बैठ गया। अब हम दूसरी साइड पर कोशिश करनी जहाँ एल कोनी आती है उतना हिस्सा छोड़ के आप wheel लगा दें। ये देखिए, पहला एक सुराख, ये दूसरा सुराख, अब ये इसका तीसरा सुराख। बस इतना ही काम इसका wheel लगाने में कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। एक बहुत ही प्यारे दोस्त हैं, उन्होंने कहा था कि मैं इसकी जाली की मुकम्मल वीडियो बना के दिखाएं, क्योंकि इस पर आपने वीडियो नहीं बनाई, इसलिए मैं इस पर आज वीडियो बना रहा हूँ। ये हम इसे नौ चौंसठ के वर्मे से सुराख मार कर आधी इंच आठ नंबर के पेच लगा देंगे। इसी तरह आपने दूसरा पेच भी लगा लेना है इसका, तो ये हमारी जाली तैयार हो जाएगी। ये देखें, ये wheel हमारा लग गया।
अब ये दूसरा व्हील उसी तरह, बस इतने टाइम लगता है व्हील लगाने में, कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगता, सिर्फ पाँच मिनट का काम है। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को लाजमन सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। बस इतना सा काम है। उम्मीद है आपके रोज़े भी अच्छे जा रहे होंगे सब दोस्तों के। रमज़ान का महीना है और दुआओं में याद रखिएगा और अपना ख्याल रखिएगा बहुत सारा। अल्लाह हाफिज़।